जय हिंद दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपका अपने यूट्यूब चैनल naukari tak में। आज का सबसे बड़ा मुद्दा आपको पता है कि बिहार में आज 12 अगस्त है और आज BPSC tre 3 का जो result आना है वो हमारा सीट जारी करना है। उससे पहले बिहार में बहुत बड़ा महा आंदोलन हुआ। ये हमारे छात्र, हमारे प्यारे साथी, बिहार के होनहार और बिहार में जो बेरोजगारी का तमगा झेल रहे हैं और बेरोजगारी का तंज क्या होता है ये आप जानते हैं और हम भी जानते हैं। इसी बीच इन पे लाठीचार्ज होता है। ये BPSC tre 3 को लेके आपको पता है कि बिहार में तीन मांग तेज हो गया है और इस पे होना भी चाहिए। मैं वीडियो नहीं ला पाया, मैं आज मैं फिर बोल दूं, आपके साथ आपका जो मांग है वो बिल्कुल सही है। और हम फिर हम बोल रहे हैं, जिस शिक्षा विभाग में हम हैं, जहां पे नौकरी करते हैं, जहां जो भी हैं, उस शिक्षा विभाग का मैं भी खाता हूं और आप भी कल शिक्षा विभाग में पदस्थापित होंगे, ये हमारी शुभकामनाएं। और शिक्षा विभाग से मांग करते हैं कि इन छात्रों पे आप आज जो निंदनीय काम जो हुआ है बिहार के पुलिस के द्वारा बर्बरतापूर्ण इनको जो पीटा गया, जो हमारे दिलीप बाबू इनके द्वारा, जो दिलीप बाबू जो छात्र नेता, उन्होंने BPSC tre 3 के छात्रों के साथ खड़े हुए और, और भी टीचर, जितने भी सहयोगी, जितने भी पत्रकार बंधु हैं, सभी ने BPSC tre 3 को 3 से पहले जो result आने से पहले जो छात्र थे उनका सहयोग दिया, उनको बहुत बहुत धन्यवाद, साधुवाद। लेकिन आज जो तीन मांग तेज हुआ उसमें हम बात करने वाले हैं और ये मांग जायज है, शायद आपके भी मन में चल रहा है। फिर आप बोलेंगे सर आप क्यों नहीं, मैं फिर बोलूं, मैं क्या बोला, मैं इतना ही जानता हूं कि कोई भी चीज सिस्टम में रह के किया जाता है। और आज का भी आंदोलन हमारे छात्रों के द्वारा जो किया गया वो शांतिपूर्ण तरीके से किया गया और कोई हिंसात्मक नहीं था, लेकिन फिर भी इन पे लाठीचार्ज किया गया, उसका भी वीडियो दिखाएंगे। मैं ये भी जानता हूं सभी लोग वहां नहीं पहुंचे हैं। एग्जाम में लगभग तीन साढ़े तीन लाख छात्र बैठे, अदर स्टेट के भी बैठते हैं, लेकिन जब आंदोलन होता है तो उसमें नहीं जाते हैं। इसीलिए बिहारी बच्चे, बिहार के जो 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 बिहारी निवासी हैं वो गुस्सा होते हैं कि अदर स्टेट को क्यों, इसीलिए इसीलिए मांग तेज हो जाती है Domicile कि बिहार में बिहारियों को ही स्थान दिया जाए। आज जो आंदोलन हुआ, महा आंदोलन जो हुआ, आप देख सकते हैं। मैं आपको कुछ दिखाना चाहूंगा, फिर बोलेंगे सर ये कैसे। यहाँ देखिए, आज जो आप ट्विटर, आप ट्विटर एक्स खोलिए, वहां आपको हथेरे वीडियो मिल जाएगा। यहाँ देखिए आप, ये देखिए आप, आ, आपको पता चलेगा। ये देखिए, यहाँ देखिए आप, दिखाई देगा। ये ये वीडियो कोई मजाक नहीं है, मैं समझ गया हूं, मैं इस दिन को देखा हूं, मैं भी आंदोलन में जाया करता था और मुझे वो दिन पता है कैसे पिटाई लगता था, कैसे जेल जाया जाता है। जो मुझे जानते होंगे, जो अभी पदस्थापित होंगे, T R E one T R E two में टीचर बन गए होंगे, उनको मेरा दिन याद होगा। लेकिन आज हमारी मजबूरी हो जाती है। मैं फिर बोल दूं, मेरे पास भी कॉल आता है, लेकिन मुझे क्षमा कीजिएगा, क्षमा, लेकिन क्षमा का मतलब ये नहीं कि मैं आपका सहयोग नहीं कर रहा हूं। मुझसे जितना बन पड़ रहा है मैं आपकी आवाज को बुलंद करने का काम।
डिजिटली माध्यम से कर रहा हूँ और आपका मांग बिल्कुल जायज़ है, बिल्कुल मैं आपके समर्थन में हूँ, लेकिन इसी प्रकार से आप मांग उठाते रहें, सही तरीके से आयोग जाएं, कल फिर आयोग जाएं, वहां बात करें BPSC आयोग से, सर हमारी तीन मांगे हैं, वो तीन मांगे क्या है? देखिए ना किस तरीके से बच्चों के साथ, ठीक है इनका भी काम होता है, आधा पुलिस विभाग है, इनका भी अपना काम है, लेकिन इस तरीके से ना पिटना चाहिए। आप देखिए छात्र झंडे भी लिए हुए हैं, तिरंगा झंडा, फिर भी इनको देखिए रोड से भगाया जा रहा है, ठीक है। और ये कोई प्रदर्शनकारी नहीं है, कुछ लोग यूट्यूब पे हो या कहीं लिख देते हैं प्रदर्शनकारी या आंदोलनकारी, बिल्कुल वो शब्द वापस ले ले। हमारे जो भी यूट्यूबर भाई बंधु हैं जो चलाते हैं, जो ऐसा ना लिखे, ये हमारे भविष्य है, ये भविष्य के भावी शिक्षक है, चाणक्य है, ये आंदोलनकारी हो ही नहीं सकते हैं और ना प्रदर्शनकारी है। इनको बस अपना नौकरी चाहिए, बेरोजगारी का तमगा हटाना है। लेकिन सिस्टम में बैठे हुए आदरणीय मुखिया मुख्यमंत्री साहब से विनम्र निवेदन करते हैं, हम सब आपके बच्चे हैं, आप हमारे मुखिया हैं, और बस एक ही मांग है कि बिहार में जो result का मांग चल रहा है, वन कैंडिडेट वन result. आप देखिए ना, देखिए किस तरीके से बातचीत होगा इस वीडियो में, देखिए फिर धीरे धीरे करके पीटा जाता है। क्यों, क्या ऐसा हुआ बताइए? छात्रों ने तो कोई हाथ में डंडा तो नहीं लिया है, कोई गलत चीज तो नहीं लिया हुआ, फिर क्यों लाठीचार्ज? यानी इसको धमकाया जाता है बच्चे को, और बच्चे भी क्या करेंगे? देखिए ना, देखिए देखिए आप किस तरीका से यहाँ देखिए, ये दिलीप बाबू हैं, आदरणीय छात्र नेता हैं, ये हमेशा उठते हैं, खड़ा होते हैं, और देखिए फिर दौड़ा दौड़ा के उनको भगाया जाता है। ठीक है, आप उनको भगाएं, खदेड़े, लेकिन पीटे नहीं, प्लीज प्लीज सर पीटे नहीं। ये बिहार के लाल हैं, बिहार के भविष्य, वो दिन देखे हैं और आप शायद देखे होंगे जो टी आर वन और टी आर टू में सिलेक्टेड हो गए होंगे। उस समय भी सभी घर से नहीं निकलते थे और आज भी सभी नहीं निकलते हैं। बैठते तो साढ़े तीन तीन चार लाख अभ्यर्थी एग्जाम में बैठते हैं, यानी सभी को अपनी जिंदगी देना है। और, और ज्ञान बांटने के लिए बोलेंगे सर आप क्यों नहीं गए, तो आप क्यों नहीं गए? अगर इतना ही जज्बा था तो वहां पे तीन साढ़े तीन लाख बच्चे पहुंचते, एग्जाम में तो बैठे ना चार लाख बच्चे, तो आज क्यों नहीं पहुंचे? बस ट्विटर पे ज्ञान देना बनता है, यूट्यूब पे ज्ञान देना, तो हमें ना सिखाएं कि आप क्यों नहीं पहुंचे, क्यों नहीं गए। मैं कितना आंदोलन देख चुका हूं और देखा भी और आज चयनित भी हुआ, और आपको चयनित हो जाए इसकी शुभकामनाएं देता हूं। फिर भी मैं सिस्टम में रह के हमारा वीडियो, हमारा जिस जिस जिला के जिस वहां के डीईओ भी हमारा वीडियो देखते हैं, लेकिन मैं अपने नौकरी पे कलम नहीं चलाऊंगा सर। हमारी भी बाल बच्चे हैं, पत्नी है, माँ है, बाबूजी हैं, उसी समाज में जीना है। तो आपसे गुजारिश करते हैं कि आप इसी तरीके से मांग करते रहें और आपकी आवाज़ को डिजिटली माध्यम से हम उठाएंगे। ना आपसे मैं चंदा मांगा हूँ, ना बोला हूँ और ना बोलूंगा। प्लीज़, मैं जानता हूँ आपकी स्थिति क्या होती है और उसका उपयोग कहाँ चला जाता है। बस इतना कहूँगा, आपकी मांग जायज है, बिल्कुल ठीक है, लेकिन क्या कहें, ऐसा होता ही है। देखिए ना, देखिए तो।
ये सब गलत रवैया है। ये बहुत, ये मुझे, मैं, मैं देखता हूँ तो आंख में आंसू आ जाता है, क्योंकि मैं उस दिन को देखा हूँ। आज BPSC TRE one की बहाली कैसे आई ये आप सभी जानते हैं, कितने आंदोलन हुए, सातवां चरण बिहार shikshak bahali. खैर चलिए हम बात करते हैं मुद्दों की। जो मुद्दा ये है कि तीन मांगे जो आपके हैं, उस तीन मांग को मैं दिखाना चाहता हूँ। यहाँ देखिए, अब लाजमी है कि BPSC TRE 3 जो result आने से पहले जो मांग जो तेज हुई, पहला मांग एक अभ्यर्थी एक result, बिल्कुल जायज है। दूसरा Domicile, हमारे अदर स्टेट के साथी जो भी हैं, प्यारे साथी आप जहां पढ़ रहे हैं, और वो भी शिक्षक आपके सामने नहीं होंगे, जो शिक्षक से आप पढ़ रहे हैं वो बिल्कुल नहीं है, बस बोलेंगे कि आज हम कोचिंग बंद कर दिए, बहुत अच्छी बात है, कोई दिक्कत नहीं है, उनका ये भी समर्थन है। लेकिन अदर स्टेट के साथी तो आज इस आंदोलन में तो नहीं पहुंचे, तो फिर बिहार वाले को गुस्सा क्यों नहीं आएगा? लाजमी बनता है ना सर। तो फिर बोलेंगे अपने टैलेंट से आ जाओ, नहीं, इसीलिए गुस्सा आता है और इसीलिए लोग Domicile की मांग करते हैं बिहार में मात्र बिहारी को जॉब दिया जाए। लेकिन मेहरबान है आदरणीय मुख्यमंत्री साहब जो आप सभी को अदर स्टेट को लेके चल रहे हैं, लेकिन ये मांग गलत नहीं है, बिल्कुल जायज मांग है। और दूसरा, तीसरा, result से पूर्व कागज की जांच होनी चाहिए। जब आप result देते हैं, आपको जब result देते हैं उस समय मैं बोलूंगा result जब है, जैसे BPSC का result अभी आने वाला है, तो result से पहले पहले आप क्या कीजिए, जिनका भी cut off, minimum cut off है ना, उत्तीर्णांक अगर उससे ज्यादा आता है तो सभी का DV करवाइए, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन करवाइए, ठीक है। इसके बाद आप फिर result दे दीजिए, और result के बाद, result के बाद पहले भी और बाद में भी फिर DV करवाइए, दो दो बार DV होना चाहिए हरियाणा टीचर के आधार पे। ये मेरा मांग है और अभ्यर्थियों का भी मांग जायज है। और शिक्षा विभाग, BPSC आयोग, आदरणीय मुख्यमंत्री साहब से हम बिल्कुल कहना चाहेंगे, ये देखिए मैं इसलिए भी कहना चाहूंगा, और चूंकि हमारे मुखिया है, है ना, हमारे चाचा हैं, और इधर बड़े भाई गार्जियन स्वरूप सम्राट चौधरी जी हैं, विजय जी हैं, विजय सिन्हा जी, सबसे हम कहते हैं आज तो आप सिस्टम में हैं, आपकी सरकार है, तो आप इस मांग को देखें, कोई आपके दुश्मन नहीं है, ये आपके बच्चे हैं, इस मांग को आप देखें और आप इनका सहयोग करें, और विद्यार्थी भी आपका सहयोग करेगा, सौ परसेंट सहयोग करेगा। ये कोई धमकी किसी के द्वारा सर धमकी नहीं होता है, बस आपको सलाह दिया जाता है कि हमारी तीन मांगे हैं, उस मांग को आप, हाँ ठीक है, मैं जानता हूँ Domicile BPSC TRE 3 में नहीं लग पाएगा, लेकिन TRE 4 TRE 5 में लग सकता है। लेकिन फिलहाल अभी आप वन कैंडिडेट वन result को देखते हुए सर आप इस पे ध्यान दें, और बिहार के बच्चे आप पे मेहरबान बिल्कुल रहेंगे। आप मेहरबान तो आपके चाहने वाले वोटर्स, वोटर्स कौन है? हम युवा ही हैं, युवा के साथ हमारे घर में माता पिता सभी आपके सहयोग करेंगे। तो आपके साथ आपके सहयोग के लिए आपको ये अच्छा लगा और आप सब एकत्र हैं, एकत्रित हैं। और एक मुद्दा और बन जाता है OMR लेके। मैं जानता हूं बेल्ट्रॉन का जो मुद्दा उठा है, आप सभी का इच्छा है, मैं जानता हूं OMR वाला मामला, अब इसकी क्या सत्यता है वो तो बाद में पता चलेगा कि बेल्ट्रॉन को दे दिया गया और बेल्ट्रॉन पता ही है आपको क्या इसका खेला चलता है, इस पे मैं टीका टिप्पणी नहीं करूंगा, इतना मैं जानता हूं। देखते हैं भविष्य में किनके द्वारा, ये तो सिस्टम है, टेक्निकली बातें हैं, अब जो सिस्टम और सरकार जो सहयोगी जो आयोग चाहेगा वही होगा।
फिलहाल वन कैंडिडेट वन रिजल्ट को लेकर आज अब महा आंदोलन था, हमारे भविष्य के भावी BPSC टीआरई शिक्षकों के द्वारा बहुत अच्छा आंदोलन था, आप सही तरीके से कर रहे थे, लेकिन बर्बरतापूर्ण जो किन्हीं को पीटा गया तो आप निराशा मत होना, आपके जो सहयोग नहीं देते हैं उनके लिए भी आप उल्टा ना सोचें और ठीक रहें। भगवान आपको पक्का जॉब भी दे, सभी को जॉब दे, हमारी यही इच्छा है। जय हिंद, जय भारत।